नेक्स्ट जो कॉस्टन है वह आपका है गेट 216 में पूछा गया कॉस्टन है फॉर वेस्ट वाटर सेंपल दे थ्री देज बायो केमिकल ओजोन ओजनी ऑक्सिजन दिमांड इस इंक्यूबेशन और 20 डिग्री चल्सियस थ्री देज इस एस्टिमेटेड एस 200 मिलीग्राम पर लिटर बोल रहा है कि जो बी ओडी है किस पर थ्री डेस पर एट 20 डिग्री चल्सियस वह कितना फांड आउट हुआ है आपका तो 200 मिलीग्राम पर लिटर आपको फांड आउट हुआ है टेकिंग दी वैल्यू ओफ फस्ट और बी ओडी रियक्शन रेट कॉंस्टेंट के की वैली जो गिवन है वह आपका 0.22 पर डे गिवन है आपको देन फाइव देज बी ओडी ऑफ दी वेस्ट सेंपल टेंपर टेंपर 20 डिग्री चल्सीयस वुड बी तो वह पूछ कर रहा है कि बीओ डी आपको कल्कुलेट करना है फाइव डेस के उपर डेस कितना फाइव डेस टेंपरचर एट 20 डिग्री सेल्सीयस पर वैल्यू क्या होगी इन मिलीग्राम पर लिटर फांड आउट करो सिंपल सा कोशन है करना क्या है आपको पहले थ्री डेस की वैल्यू गिवन तो अल्टिमेट बीओ वहां से निकाल लेंगे और अल्टिमेट बीओ डिका यूज करके अपन क्या निकाल लेंगे वियोड एट फाइव डेस तो कैसे करना है तो देखते हैं सबसे पहले बात करें तो बीओड इट थ्री डेस इस तो अल्टिमेट बीओड वन माइनस ल-फिकाओ ई नौट 1-टी टूबड फावर माइनस के इंटू टी बीओड भी एवर थ्री देस पर कितना यह नहीं है यह आपका बी यह एट थ्री देस इस वुट फाउंद as 200 mg पर लिटर तो यहां पर लिख दिया आपने 200 लॉट अल्टिमेट ब्योटी कैलकुलेट करेंगे 1-e to the power k rate constant given है आपको 0.22 पर दे तो इसकी value भी सही है 0.22-0.22 पर दे देस कितना है 3 है तो t की value क्या है कि multiply by 3 तो यहां से आपका लॉट निकल के आएगा मिलीग्राम पर लीटर के अंदर अभी जो लॉट है इस लॉट को यूज करना है किसके लिए 5 देज ब्योटी 20 डिग्री सेल्सिस पर निकालने के लिए अपने नेक्स फॉर्मॉला लिखा बी ओडी एट फाइफ देज इस इकोस टू लॉट लॉट की वैल्यू यहां से जाएगी वह लिख देंगे लॉट की वैल्यू वन माइनस कर सकते हैं नहीं तो सिंपल आपको बता है उसी तरीके स्वाल करना है यहां से तो यहां से आपने देखा कि यहां पे जो वैल्यू आई वो 276.16 आई तो आप स्वाल करेंगा उसी तरीके से आपकी वैल्यू 276.16 मिलीग्राम पर लेटर आएगी ओके थैंक यू